पानी जिन्दिगी का आधार है, हमारे शरीर का दो तिहाई हिस्सा है और केल्सियम, एबम, मेगनिसियम समेट कई जरूरी मिनरल्स का श्रोत है इसका क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों प्रपर होने चाहिए तो आम तोर पे लोगों का मानना होता है कि अगर पानी देखने में सही है और पीने में मीठा है तो क्वालिटी ठीक है और इसलिए आजकल बहुत सारे लोग आरो वाटर और बॉटल वाटर की तरफ सिफ्ट हो गए हैं लेकिन इस से प्राब्लम और बढ़ गई है और इतनी बढ़ गई है कि WHO को एक वार्णिंग जारी करनी पड़ी है पिछले साल कोलकता में जो भी जितने ब्रांडेड वार्टर्स आते हैं उनका कमपरेजन वहां के नलके के पानी के साथ किया गया था और पाया ये गया कि नलके का पानी जादा सहतमन्द है आरो और बाटल वाटर में तीन बड़ी प्राबलम्स होती हैं पहली प्राबलम TDS की, दूसरी मिनरल्स की और तीसरी प्राबलम्स प्लास्टिक्स की TDS मतलब Total Dissolved Solid की पानी में क्या-क्या घुला है, कितना घुला है अगर पानी का TDS कम हो, तो पानी हाइपोटोनिक होता है अगर TDS ज़्यादा हो, तो हाइपोटोनिक पीने के पानी को ना तो बहुत ज़्यादा हाइपोटोनिक होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा हाइपोटोनिक और सबसे बढ़िया टोनिसिटी मिलती है 350 TDS पर बैसे 2500 से 500 की पूरी range यी बढ़िया है और 1000 TDS तक का पानी पिया जा सकता है पानी का TDS 100 से कम नहीं होना चाहिए क्योंकि 100 से कम के TDS का पानी बहुत जादा हाइपोटोनिक होता है और इतना हाइपोटोनिक वाटर जो बड़ी का एक बैलेंस होता है जिसको homeostasis कहते हैं उसको गलबड कर देता है और homeostasis गलबड होने से कई बीमारियां हो जाती है cardiovascular diseases से लेके hair fall तक लंबी लिस्ट है और WHO को warning इसलिए जारी करनी पड़ी कि RO और bottled water पीने वाले 99% लोग 100 से नीचे का TDS का पानी पी रहे हैं और यह सब हो रहा है स्वार के चेकर में क्योंकि 75 से 65 के बीच में पानी का स्वार सबसे मीठा होता है और जहां तक minerals का मामला है तो जब RO membrane से पानी filter होता है तो बहुत सारे minerals निकल जाते हैं दूसरी तरफी रह जाते हैं मतलब पानी के 90% minerals कम हो जाते हैं और यही हाल bottled water का है अब मजे की बात यह है कि bottled water को आम तोर पर mineral water कहा जाता है जबकि स्थिती एकदम उल्टी है उसमें minerals बहुत कम हैं वो de-mineral है और यह बीच में एक legal issue भी हो गया था और उसके बात से यह हुआ कि जो भी branded water बनाने वाले हैं उन्होंने mineral water लिखने की जगे package water लिखना शुरू कर दिया लेकिन आम जनता को अभी भी यही लगता है कि bottled water mineral water है और जहां तक यह जो प्लास्टिक की बात है तो क्या होता है कि जब RO membrane से बहुत pressure से पानी filter होता है तो काफी प्लास्टिक उसमें गुल जाता है और ऐसे ही जब bottle में पानी बहुत दिन रखा रहता है कई हपते कई महिने तो भी प्लास्टिक उसमें गुलता है और यह गुलना इसलिए जादा होता है क्योंकि 100 से कम के TDS का पानी बहुत जादा aggressive होता है हाइपोटोनिक होने के बज़े से कई जीदों को भोलता है और यह डिजॉल प्लास्टिक खतरनाक है कैंसर समेथ कई बिमारियां कर सकता है अब सुलिशन्स की बात कर लेते हैं तो पहली चीज तो यह कि bottle water बिलकुल बिना बंद करते हैं और दूसरी चीज आप अपने घर के पानी का TDS चेक करें अगर TDS 900 से जादा है तो RO लगा लें और RO का output का जो TDS है उसको 300 पर रखें 900 से कम TDS पे RO लगाना sensible नहीं है क्योंकि उससे जो स्वात का फायदा होता है उसके तुलना में जो dissolved plastic है उनका नुकसान जादा है तीसरा काम ये करें कि पानी को मिट्टी के घड़े में रखें और घड़े को ऐसी जगे रखें जहां पे धूप आती हो और हवा आती हो घड़ा बहुत कमाल की चीज है अगर पानी का TDS जादा है तो घड़ा थोड़े minerals निकाल लेता है और अगर TDS कम है तो अपनी तरफ से मिला देता है और जब उसको हम खुली हवा में धूप में रखते हैं तो पानी अच्छी तरीके से oxygenate और sanitize हो जाता है घड़े के पानी का मुकावला कोई नहीं है अब बात कर लेते हैं quantity की कितना पानी पिएं, कप कप पिएं और कैसे पिएं तो हमको रोज धाई लिटर पानी की जरुरत होती है अगर हम इससे कम पानी पिएं तो कई problem होती है जिसमें से पहली problem यह है कि हमारी body water retain कर लेती है एक बिल्कुल उल्टी सी चीज है जब आप पानी कम पीते हैं तो body water retain करती है और retain करने से बजन तो बलता ही है और भी problems होती है इसके अलावा अगर कम पानी पी रहे हैं तो kidney stone यानि की पत्थरी हो सकती है और constipation भी हो जाता है तो 10 से 12 गिलास पानी हमें पीना चाहिए अब पानी पीने में ये ध्यान रखना चाहिए कि थोड़ा थोड़ा पानी पीना ठीक नहीं है काईदे से एक बार में दो गिलास पानी पीना चाहिए तो हम ऐसा कर लें कि दिन भर में पांच बार में दो दो करके 10 गिलास पानी पी ले खाना खाने को और पानी पीने को भी मिक्स नहीं करना चाहिए जब खाना खा रहे हैं तो खाना खाएं और जब पानी पी रहे हैं तो पानी पीएं और आखरी सलाह ये है कि अगर मजबूत बनना है चतर सुजान बनना है तो हमें घाट-घाट का पानी पीना चाहिए अपनी बॉटल लटका के घूमना ठीक नहीं है सोचे जब हमारी सासे साजा हवा में हो सकती तो हमारा पानी साजा क्यों नहीं हो सकता है अगर कहीं का पानी खराब भी हुआ तो क्या होगा ज्यादा से ज्यादा डाइरिया होगा जो bottled water के cancer जितना खतरनाग तो नहीं है ज्यादा ज्यादा उज से जितना खतरनाग तो नहीं है